Hello friends, welcome to my YouTube channel. So dear students, आज के इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाली हूँ कि जो आपके रिजल्ट्स आए हैं, बहुत लोगों के अच्छे मार्क्स आए हैं और बहुत लोग अपने रिजल्ट को लेकर नर्वस भी हैं। सो, इसी बारे में मैं चर्चा करने वाली हूँ कि जो लोग नर्वस हैं या उनके मार्क्स अच्छे नहीं आए हैं उसका कारण क्या है या क्यों उनके कम नंबर आए हैं। सो, सबसे पहले मैं बता देती हूँ, जो आपके ओ एम आर सीट होती है वो किसी व्यक्ति द्वारा नहीं चेक किया जाता है, इसे कंप्यूटर द्वारा चेक किया जाता है। सो, यहाँ पे अगर आप कोई भी गलत जानकारी फिल करते हैं तो आपका जो ओ एम आर सीट होता है उसे रद्द कर दिया जाएगा और आपके एग्ज़ाम में नंबर को भी नहीं जोड़ा जाएगा, क्योंकि आपको पता होगा कंप्यूटर कोई भी गलती नहीं करती है और कोई भी दूसरा मौका भी नहीं देती है। अगर कोई व्यक्ति या इंसान आपका O M R sheet check करता तो वहाँ पे वह आपको रोल नंबर कोड चेक करके आपको अच्छा नंबर दे सकता था, लेकिन यहाँ पर सब कुछ मशीन के ज़रिए होता है। मशीन में आपका ओ एम आर सीट डाल दिया जाता है और कंप्यूटर खुद ब खुद चेक करके आपका नंबर, आपके रोल नंबर कोड सब ऐड कर देता है। सो, इसीलिए इसमें बहुत सारे स्टूडेंट गलती कर देते हैं। क्या करते हैं वो, जो उनके इस कॉलेज का कोड होता है उसे भी गलत फिलअप कर देते हैं, या कभी-कभी अपने नाम गलती से एक नाम की जगह अपना नाम डाल देते हैं, कॉलेज के नाम की जगह दूसरा नाम डाल देते हैं। सो, इस तरह से बहुत सारी गलतियां बच्चे कर देते हैं, जो कि ऐसा गलती नहीं होना चाहिए। बहुत ही ज़्यादा माइनर मिस्टेक होता है ये, लेकिन फिर भी ऐसी गलतियाँ हो जाती हैं। आपको कभी भी ओ एम आर सीट पर गलत जानकारी नहीं भरना चाहिए। वहाँ पे आपके लिए कुछ बॉक्स बने होते हैं जहाँ पर आपको अपना नाम, पिता का नाम, कॉलेज का नाम भरना होता है। सो उस जानकारी को बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण माना जाता है। इसको भरने में आप कभी भी गलतियाँ ना करें, क्योंकि आपकी एक गलती की वजह से आपका जो ओ एम आर सीट है उसे रिजेक्ट किया जा सकता है और आप बर्बाद हो सकते हैं। सबसे महत्वपूर्ण बात आपको यह भी पता होना चाहिए कि ओ एम आर सीट आपको एक ही बार मिलेगा एक सब्जेक्ट के लिए, क्योंकि उस ओ एम आर सीट में आपकी फ़ोटो के साथ साथ आपका डेट ऑफ बर्थ और भी बहुत सारी जानकारी उसमें पहले से ही भरा होता है। सिर्फ आपको कुछ डिटेल्स भरने होते हैं, साथ ही आपको अपना सिग्नेचर करना होता है। सो ऐसे बहुत सारी उसमें डिटेल्स भरने होते हैं, जैसे कि आपको एक क्वेश्चन पेपर मिला होगा और उसको ओ एम आर सीट पे भरना होता है, क्योंकि आपको पता होगा जो आपके क्वेश्चन पेपर होते हैं वो भी बहुत इंपॉर्टेंट्स होते हैं। इसको भी भरने में गलती बहुत सारे बच्चे किए हैं, इस वजह से उनका रिजल्ट बहुत ज़्यादा बेकार आया है। सो नेक्स्ट बात यह है कि बहुत सारे बच्चे गलती कहाँ पे किए हैं, सो चलिए देखते हैं। जैसे कि जो आपका पेपर था उसमें आपके सत्तर क्वेश्चन आए थे, सत्तर क्वेश्चन में से आपको पचास क्वेश्चन अटेम्प्ट करने थे, लेकिन बहुत सारे बच्चे गलती क्या किए थे, वह सारे के सारे क्वेश्चन को अटेम्प्ट किए थे और फिलअप करके चले आए थे।
तो मैं बता देती हूँ, जो आपका कंप्यूटर है वह पहले सिर्फ 50 ऑब्जेक्टिव को ही चेक करेगा, उसके बाद के ऑब्जेक्टिव को वह चेक ही नहीं करता है। सो इसीलिए जो भी आपके 50 ऑब्जेक्टिव थे ओ एम आर सीट में, उसमें से जितने भी आंसर सही होंगे बस उसी का नंबर आपको जोड़ा जाएगा। इधर उधर की मार्किंग नहीं होगा। अगर जो इधर इधर की मार्किंग होगा तो जो आपका जवाब गलत हो जाएगा। इसीलिए आपको सीरियल वाइज नंबर ही मिलेंगे। इस तरह से बच्चे बहुत सारी गलतियाँ किए थे, जैसे कि आपको मैं बता देती हूँ, बच्चे क्या किए थे, वो सर्कल ए पे टिक लगाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन जब उन्होंने वन आंसर फिलअप करना स्टार्ट किया तो उसे बी पे फिल किया। सो इस तरह से जो आपके दोनों आंसर होंगे वो रिजेक्ट हो जाएंगे। और कभी भी गोला भरते हुए आपको आधा नहीं गोला भरना है या गोले से बाहर आपके पेन को नहीं जाना है। सो इस तरह से आपको जो एम आर सीट होती है उसको फिलअप करना चाहिए। इस तरह से बच्चे बहुत सारी गलतियां किए थे। ये सब कारणों के वजह से जो आपके रिजल्ट हैं वो बेकार बन गए हैं। सो आपको क्या करना है, O M R sheet fill up करते हुए बहुत सारे सावधानियां बरतनी हैं, जैसे कि आपको जो उसमें डिटेल्स यानी जानकारियाँ देनी होती हैं उसे एकदम सही सही ही भरना होता है। कुछ बच्चे गलतियां ऐसे करते हैं, पेपर कोड के जगह वो अपने कॉलेज कोड को फिलअप कर देते हैं और बाद में उस पर वाइटनर लगा देते हैं। सो यहाँ पे ये गलती कभी नहीं कीजिएगा, वाइटनर का प्रयोग नहीं कीजिएगा। जैसे कि आपको कभी-कभी सर्कल करना होता है ए और आप बी कर देते हैं तो स्टूडेंट्स उस पर भी चौक या कोई वाइटनर यूज कर देते हैं और बी को एकदम गोला कर देते हैं। सो वो जो आपका क्वेश्चन होता है उसे रिजेक्ट कर दिया जाता है। ऐसी गलती आप कभी भी ना करें। आपको अगर 70 क्वेश्चन दिए गए हैं सो उसमें से 50 ही आप सही कीजिए। अगर आप 70 में से 70 करके आएंगे तो 50 तक ही आपके सही होंगे। और ऐसा नहीं है आपके 70 के जो 50 के आगे हैं वो भी आंसर सही होंगे, लेकिन उसको नहीं काउंट किया जाएगा। सो ये सारे आपके गलतियां हैं जिसकी वजह से आपके रिजल्ट बेकार बने हैं। सो आगे से आप इसको ध्यान रखिएगा। Thank you and have a nice day.